दिल्ली में प्रदुशन अब धातक सतर तक पुछीगा है यहाँ पर अब सांस लेना भी जानलेवा हुदा है इसलिए बहुत ज़रूरी है कि कुछ बातों का विशेश ख्याल रखा जाए इसमें से प्रमुख हिये है कि समय समय पर अपनी आखें पानी से दोएं और अपने चेहरे को पानी से दोएं जिससे कि इस दूशित हवा का जो असर है वो कम से कम हो एक बात का और ख्याल रखना पड़ेगा कि इतने धुन्द में इतने धुन्द में जब हम एक्सराइज करते हैं जब हम व्यायाम करते हैं तो उस समय अपने अधिक सास अंदर बाहर लेते हैं तो इसलिए जरूरी यह है कि आप सुभह के समय खास तोर पर ये व्यायाम ना करें उस समय व्यायाम करें जब धूप थोड़ी सी निकली भी तीसरी प्रमुक बात का ध्यान ये रखना है कि पानी आप शक्ता अनुसार पिएं ज्यादा पिएं बलकी में कम हुआ अपने डॉक्टर से सलहा ले ले अगर ताजे फल और सब्जियां खाएं जिससे कि उसमें उपस्ति एंटियॉक्सिडेंट आपके लिए लाबदायक रहेंगे और वो प्रदूशन से लड़ेंगे एक सबसे इंपॉर्टन चीज यह है सबसे महत्कून चीज यह है कि आप स्वयम प्रदूशन को ना फैलाएं पूरा करकट ना जलाएं गाडियों का कम से कम उपयोग करें और सरकार के उपर दबाब डालें कि वो इस प्रदूशन को रोकने में कोई मदिगार साबित होगा बन्यों